Hello everyone, welcome to Commerce Spirit the CS. इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि ugc net examination क्या होता है। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन में कोई भी डाउट ना रहे कि net exam kya hota hai, JRF क्या होता है। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आपके माइंड में हैं, मैंने कोशिश की है कि सबको समेटा जाए। इस वीडियो में नेट क्या होता है, JRF क्या होता है, नेट और JRF के बीच में क्या डिफरेंस है, नेट क्वालिफाई होने के बाद क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, JRF क्वालिफाई हो जाते हैं तो क्या लाभ आपको मिलता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, योग्यता कितनी होनी चाहिए, एज लिमिट कितनी है कि मैक्सिमम कितने एज तक जा करके आप एग्ज़ाम को दे सकते हैं, एग्ज़ाम का टाइम क्या है कि साल में कितने बार ये एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम मोड, इसका पैटर्न क्या है एग्ज़ाम का, और लास्ट में सिलेबस को भी देखेंगे कितने ड्यूरेशन का एग्ज़ाम है, सिलेबस कैसा है, कितने यूनिट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें पूरी कोशिश रहेगी कि सब कुछ इसमें कवर हो जाए। तो सबसे पहले पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि नेट क्या होता है। तो नेट का फुल फॉर्म है नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, यानी कि ये एक मिनिमम एलिजिबिलिटी टेस्ट है। अगर आपको किसी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में पढ़ाने में इंटरेस्ट है तो आपके लिए एक न्यूनतम योग्यता है कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करने के लिए। UGC conducts national eligibility test to determine eligibility for assistant professor. जब आप net exam क्वालिफाई कर जाते हैं तो आपके साथ एक टैग जुड़ जाता है कि आप एक असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। ऑल इंडिया आप कहीं पर भी किसी भी कॉलेज में किसी भी यूनिवर्सिटी में ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप वहाँ के एग्जाम्स को क्वालिफाई करते हैं तो आप वहाँ के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। I hope आपको नेट के बारे में समझ में आया हो। JRF क्या होता है? JRF stand for junior research fellowship. जैसे हम लोग जब यूजी में थे तो हम लोग को एक स्कॉलरशिप मिलता था, हर साल एक बार मिलता था। तो वो क्या है, स्कॉलरशिप है। जब हम लोग हायर एग्जाम में आते हैं तो वही स्कॉलरशिप फेलोशिप की तरफ बदल जाती है। और JRF जब आप एग्ज़ाम पास कर लेते हैं आप तो आपको स्टाइपेंड मिलते हैं, इकतीस हज़ार से अधिक मिलता है ये, और ये पर मंथ मिलता है। जैसे हम लोग को स्कॉलरशिप साल में एक बार मिलती थी, इसके साथ क्या है कि जब आप पीएचडी में इनरोल हो जाएंगे, जब आपका पीएचडी में एडमिशन हो जाता है, उसके बाद आपको इकतीस हज़ार से एबव पर मंथ आपके अकाउंट में आने लगते हैं। ये गवर्नमेंट आपको पैसा देती है ताकि आप रिसर्च वर्क कर सकें। ये जैसे आपने एग्ज़ाम क्वालिफाई किया JRF का और पीएचडी में एडमिशन नहीं लिया और आप सोचें हर महीने आपको पैसे मिलेंगे, तो ऐसा नहीं होता है। जब तक आप पीएचडी में इनरोल नहीं होंगे तब तक ये आपका JRF का लेटर एक्टिवेट नहीं होगा। जब आप नेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई करते हैं और उसके साथ JRF भी आपने क्वालिफाई कर दिया तो नेट के लिए वो सर्टिफिकेट मिलेगा और JRF के लिए अवार्ड लेटर मिलता है। JRF एक तरीके का अवार्ड होता है उन बच्चों के लिए जिन्होंने थोड़ा ज़्यादा मार्क्स गेन किए हों। जैसे क्या होता है कि एक मिनट, हम्म, जैसे अगर हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं कि किसी एग्ज़ाम में सौ बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं उसमें से मैं दस बच्चों का बस मार्क्स ले रही हूँ कि किसी बच्चे का पैंतीस नंबर आया है, किसी का चालीस नंबर आया है, बयालीस नंबर आया है, किसी का अड़तालीस नंबर आया है, किसी का साठ है, किसी का सत्तर है, किसी का बासठ है, किसी का अड़सठ है, फिर बस इतना रहने देते हैं। अब इसमें क्या है कि यूजीसी कहती है कि टॉप सिक्स परसेंट, यानी कि इस सौ बच्चों में से जो टॉप सिक्स परसेंट बच्चे होंगे जिनके ज़्यादा मार्क्स आए हैं, उनको हम नेट का सर्टिफिकेट देंगे, यानी कि वो लोग एलिजिबल हो जाते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। अब इस सिक्स परसेंट में से भी तो कुछ लोग होंगे ना जिनके मार्क्स उससे भी अधिक होंगे, मतलब सिक्स परसेंट में जो सबसे हायर मार्क्स वाले होंगे, जैसे यहाँ पे दिख रहा है कि सबसे हायर मार्क्स किसका है, सेवेंटी वाले का और सिक्सटी एट वाले का, बाकी सब उससे कम है। तो इन दोनों लोग को JRF का अवार्ड दिया जाता है। जैसे हम लोग के स्कूल में होता था कि जितने लोग तैंतीस नंबर पाए वो लोग पास हो गए, और जितने लोग सबसे ऊपर वाले मार्क्स पाए हैं उनको फर्स्ट सेकंड थर्ड का प्राइज़ दिया जाता था। वैसे ही जो टॉप वन परसेंट, इस सिक्स में से वन परसेंट लोग होते हैं उनको JRF अवार्ड किया जाता है। मतलब गवर्नमेंट उनको मानती है कि आप अगर रिसर्च करने जाते हैं, रिसर्च के फील्ड में जाते हैं, तो हम आपको हेल्प करेंगे फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली। तो इसीलिए वो क्या करती है, हर महीने thirty one thousand per month करके आपको स्टाइपेंड देने लगती है। तो JRF का पैसा आपको कब मिलेगा, जब आप पीएचडी में इनरोल हो जाएंगे। और नेट का क्या है, नेट में आप जैसे ही आप वहाँ पे एंटर किए, जैसे ही आपने एग्जाम पास किया, वैसे ही आप एलिजिबल हो गए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, किसी भी कॉलेज में जाकर के पढ़ा सकते हैं। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, दोनों का अगर मीनिंग समझ में आ गया होगा कि नेट क्या होता है, JRF क्या होता है, तो डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा। नेट क्या कहता है कि आप एलिजिबल हैं किसी भी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की तरह काम करने के लिए, आप किसी भी कॉलेज में, किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए एलिजिबल हो गए। JRF क्या कहता है कि अगर आप पीएचडी करने जाते हैं तो फिर पीएचडी करने के दौरान आपको जितने भी खर्चे आएंगे वो गवर्नमेंट देगी। उसकी लिमिट क्या है, थर्टी वन थाउजेंड प्लस मिलता है, पैंतीस हज़ार मान लेते हैं या छत्तीस हज़ार ऐसे करके मिलता है कि आपके रहने खाने का, इधर उधर जाने का जो भी खर्चा आता है वो सब मिला जुला करके वो पैसे मिलते हैं। तो इनके बीच में मेन डिफरेंस यही है, जब आप JRF क्वालिफाई करते हैं तो आप नेट प्लस JRF दोनों क्वालिफाई करते हैं। जब आप नेट क्वालिफाई करते हैं तो आप सिर्फ नेट क्वालिफाई करते हैं। I hope आपको समझ में आया हो। जैसे तैंतीस परसेंट से ऊपर जितने लोग भी गए वो क्या हैं, पास हैं। लेकिन जो लोग टॉप वन परसेंट में आए हैं वो लोग क्या है, वो पास भी हैं प्लस उनका JRF भी क्वालिफाई है, यानी कि उनको स्टेज पे बुला करके अवार्ड भी दिया जाएगा, प्राइज भी दिया जाएगा। I hope आपको समझ में आया हो। जैसे स्कूल वगैरह में जैसे होता था सेम उसी पैटर्न पे ये है कि नेट क्वालिफाई करेंगे यानी कि आपका तैंतीस परसेंट मार्क्स आ चुके हैं, आप पास हो गए हैं। JRF क्वालिफाई करेंगे यानी कि इस तैंतीस परसेंट के ऊपर जो सबसे टॉप वन परसेंट वाले लोग हैं उन लोग को बोला जाएगा कि आपको प्राइजेस दिए जाएंगे क्योंकि आपने क्लास में सबसे अधिक मार्क्स लेके आए हैं। I hope आपको समझ में आया हो। इसके अलावा भी कोई डाउट आएगा तो फिर पूछ लीजिएगा, मेरी पूरी कोशिश है कि इसके माध्यम से आपको सब कुछ समझा दिया जाए। नेट के बेनिफिट क्या है, ये आप life time as an assistant professor qualified हैं। JRF के साथ क्या है कि जब आप पीएचडी में इनरोल हो जाते हैं मैक्सिमम सिक्स ईयर्स तक, अगले छः साल तक आपको स्टाइपेंड मिलता रहता है।
और इसके साथ क्या है कि आपको दो साल के अंदर जिस दिन से आपका JRF अवार्ड हुआ है उस दिन से दो साल के अंदर आपको पीएचडी में इनरोल हो जाना है, यानी कि पीएचडी में एडमिशन ले लेना है। अगर आप दो साल के अंदर पीएचडी में एडमिशन नहीं लेते हैं तो ये JRF लेटर आपका ख़त्म हो जाता है, उसके बाद वो अवार्ड ख़त्म हो जाता है। और मैक्सिमम आपको पैसे कितने साल तक मिलते हैं, वो छः साल तक के मिलते हैं। नेट क्वालिफाई हुए हैं तो वो लाइफ टाइम के लिए है कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर किसी भी कॉलेज में जा कर के बन सकते हैं। इसके बेनिफिट्स हो गए। फिर एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में है कि अगर आपने मास्टर्स डिग्री कर ली है अपने सब्जेक्ट में विद एटलीस्ट 55 परसेंट, कम से कम ये जनरल कैटेगरी के लिए है क्योंकि ओबीसी के लिए शायद फिफ्टी परसेंट है, एस सी एस टी के लिए भी शायद फिफ्टी परसेंट या फोर्टी फाइव परसेंट है, तो अपने कैटेगरी वाइज आप चेक कर सकते हैं। कम से कम पचपन परसेंट आपने अगर मास्टर्स डिग्री जैसे एम ए है, एम एस सी है, एम कॉम है, अगर वो पूरा कर लिया है पचपन परसेंट के साथ, विदाउट राउंडिंग ऑफ का मतलब क्या है, जैसे अगर आपका पच चौवन दशमलव छः सात आया है तो इसको राउंड ऑफ करके हम लोग पचपन लिख दें, तो ऐसा नहीं है, आपका यही मार्क्स गिना जाएगा कि 54.67 है, आप 55 परसेंट के कैटेगरी में नहीं आएंगे। तो बिना राउंड ऑफ किए हुए आपका मार्क्स कितना होना चाहिए, कम से कम 55, अधिक से अधिक आपका 90 परसेंट हो जाए, लेकिन कम से कम 55 परसेंट के मार्क्स आपके होने चाहिए। और उसके अलावा क्या है, अगर मान लीजिए आपका अभी एम कॉम पूरा नहीं हुआ है, एम ए पूरा नहीं है, एम एस सी पूरा नहीं हुआ है, तो भी जिस दिन आपने एडमिशन लिया कॉलेज में अपने पीजी के लिए, उससे अगले दो साल के अंदर आपका पीजी कंप्लीट हो जाएगा। यही चीज़ यूजीसी भी कहती है कि आप जिस दिन एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, आपका रिज़ल्ट आया, मान लेते हैं आप जब एमए फर्स्ट ईयर में थे उसी टाइम आपने नेट का एग्ज़ाम दिया और आप नेट पास हो गए, तो आपको उस नेट का दर्जा तब दिया जाएगा जब अगले दो साल के अंदर आप पास हो जाते हैं एमए, और उसके बाद वो रिज़ल्ट आपका मान्य हो जाता है। अदरवाइज़ वो मान्य नहीं होता है, क्योंकि इसमें जो पीजी है वो मैंडेटरी है, लेकिन ये छूट देता है कि अगर आप अपीयरिंग में हैं, यानी कि अब अभी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं एमए का, तभी भी आप एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं, वो आपके लिए छूट है। एग्ज़ाम में बैठ सकते हैं एक शर्त के साथ, अगर आप अगले दो साल के अंदर अपना पीजी पूरा कर लेते हैं कम से कम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ। अगर नहीं पूरा कर पाते हैं तो जो नेट क्वालिफाई हुए थे वो आपका रद्द हो जाता है। I hope आपको समझ में आ गया हो। नेक्स्ट इसमें एज लिमिट क्या है। net exam आप किसी भी एज पे दे सकते हैं, चालीस साल के हो गए, पचास साल के हो गए, जब भी मन किया आप नेट का एग्ज़ाम दे सकते हैं और जितना मन किया उतनी बार आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और उतनी बार क्वालिफाई कर सकते हैं। JRF के साथ क्या है कि मैक्सिमम आप तीस साल, अभी तो कोविड की वजह से इसको इकतीस साल कर दिया गया है, तो मैक्सिमम आप तीस साल के लिए एलिजिबल होते हैं कि मैक्सिमम एज आपकी जो टेंथ क्लास की मार्कशीट होती है उस पर जब तीस साल के हो जाएंगे उसके बाद आप JRF का एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं, आप सिर्फ नेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब फॉर्म हम लोग अप्लाई करते हैं तो उसमें आता है ऑप्शन नेट, मतलब नेट नहीं आता, उस पर लिखा रहता है असिस्टेंट प्रोफेसर या JRF और बोथ, यानी कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, JRF के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या बोथ के लिए अप्लाई करते हैं। तो सब लोग क्या करते हैं, कोशिश हमेशा सबकी यही रहती है कि हम बोथ के लिए अप्लाई करें। मान लेते हैं आपने नेट के लिए अप्लाई किया और आपके JRF के कैटेगरी में मार्क्स आ चुके थे, तो आप JRF क्वालिफाइड नहीं माने जाते हैं, इसीलिए फॉर्म भरते टाइम हमेशा क्या करना चाहिए, बोथ के लिए अप्लाई करना चाहिए। अगर आपका नेट क्वालिफाई हो गया है तो सिर्फ आप JRF के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये मैक्सिमम एज लिमिट सिर्फ JRF वालों के लिए है कि आप तीस साल की उम्र तक जाते हुए JRF के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज नेट के लिए आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं कितने भी एज पे। एग्ज़ाम मोड क्या है, इसका पैटर्न क्या है, तो ये सीबीटी है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है और इसके जो पेपर होते हैं वो दोनों लैंग्वेज में होते हैं, हिंदी और इंग्लिश बोथ में होता है। आप हिंदी में पेपर देना चाहें तो पेपर हिंदी में दे सकते हैं, इंग्लिश में देना चाहें तो दे सकते हैं। पेपर जैसे अगर ये कंप्यूटर आपका, तो पहले क्या होता था, यहाँ पे एक बॉक्स बटन आती थी कि आपको हिंदी में वो चेंज करना है कि इंग्लिश में चेंज करना है, तो हम लोग वहाँ से चेंज करके देख सकते थे कि हिंदी में पेपर मन किया तो देख लिया, इंग्लिश में मन किया तो पेपर देख लिया। अभी जो पेपर आता उसमें क्या है कि हिंदी इंग्लिश सब दोनों एक ही साथ रहता उस पेपर के अंदर, तो पेपर आपका बोथ लैंग्वेज में रहेगा। हिंदी में आप कंफर्टेबल हैं तो हिंदी में दीजिए, इंग्लिश में कंफर्टेबल है तो पेपर आपके सामने, आप जिसमें मन करे उसमें पेपर पढ़ करके दे सकते हैं, आंसर टिक कर सकते हैं। जो एग्ज़ाम टाइम होता है वो दो बार होता है एक साल में, एक बार जून में होता है, एक बार दिसंबर में होता है। जो अभी तक जो एग्ज़ाम के पैटर्न रहे हैं कोविड की वजह से, तो एक साल में सिर्फ उन्होंने एक बार ही करवाया है, पिछले दो साल से सिर्फ दो बार एग्ज़ाम हुआ है। तो इस बार इस साइकिल को पूरा करने के लिए, मतलब एक साल में दो बार एग्ज़ाम को कराने के लिए उन्होंने क्या किया कि जो दिसंबर वाला एग्ज़ाम अभी छूटा था, जो दिसंबर 2022 में एग्ज़ाम होना था, वो अभी नहीं हुआ है, तो इसको उन्होंने क्या कर दिया कि फरवरी में हम करवा देंगे, फरवरी में करवा देंगे दिसंबर वाला एग्ज़ाम, और जो जून वाला एग्ज़ाम है वो जून में करवाएंगे, जो दिसंबर वाला एग्ज़ाम आएगा उसको दिसंबर में करवाएंगे। फरवरी का भी डेट डिसाइड हो चुका है कि किस दिन फरवरी में एग्ज़ाम होगा, और जून का भी डिसाइड हो चुका है कि कब एग्ज़ाम होगा। तो ये भ्रम में ना रहें कि ये एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाले हैं, क्योंकि जब डेट्स डिसाइड हो चुकी हैं तो दो चार दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन उन्होंने इसके पहले एक नोटिस जारी कर दी थी एनटीए ने, जहाँ पे अपना कैलेंडर, एग्ज़ाम कैलेंडर उन्होंने जारी किया हुआ है। तो एग्ज़ाम कैलेंडर के माध्यम से वो जो नीट का एग्ज़ाम हो गया, जेई का एग्ज़ाम हो गया, ये सारे एग्ज़ाम्स करवाते हैं। उन सब पे लिखा हुआ था कि कब नीट का एग्ज़ाम होगा, कब जेई का एग्ज़ाम होगा, बाकी एंट्रेंस एग्ज़ाम्स कब होंगे। तो सब कुछ अगर प्लान्ड है, पहले से ही उन्होंने बता दिया कि हाँ इस दिन ये चीज़ें होने वाली हैं, तो जिस दिन उन्होंने बोल दिया जून में और दिसंबर में हम एग्ज़ाम करवाएंगे, उस दिन वो करवाएंगे, और ये दिसंबर वाला एग्ज़ाम आपका फरवरी में होकर के ख़त्म हो जाएगा। फिर जो साइकिल है उनकी एक साल में दो बार एग्ज़ाम करवाने वाली, वो अपने जगह पे आ जाएगी। कोविड की वजह से अस्त व्यस्त हुई थी, एक साल में एक ही बार हुआ था, दो दो एग्ज़ाम करके मर्ज हुआ था कि जून और दिसंबर दोनों का मिला करके एक बार एग्ज़ाम हुआ, फिर जून और दिसंबर दोनों का मिला के एक बार एग्ज़ाम हुआ, इस तरीके से हुआ था। तो उस चीज़ों को सही करने के लिए उन्होंने ये किया है। लास्ट में हम लोग देख लेते हैं सिलेबस क्या है।
तो जो नेट का एग्ज़ाम होता है उसमें दो पेपर होते हैं, एक होता है जनरल पेपर, दूसरा होता है आपके सब्जेक्ट का। जैसे अगर मैंने एम कॉम किया हुआ है तो मेरा क्या है, कॉमर्स, और एक क्या रहेगा, जनरल पेपर, यानी कि सामान्य। ये सामान्य पेपर सबके लिए सामान्य है, यानी कि 10 यूनिट जो आपको पढ़ने हैं, जो एमए कर रहे हैं, पॉलिटिकल है, हिस्ट्री है, एमएससी कर रहे हैं, किसी भी सब्जेक्ट में है, जो 10 यूनिट उनको पढ़ना है वो सबको पढ़ना है। और जो सब्जेक्ट वाला है उसके लिए 10 यूनिट अलग से मिले हुए हैं। जैसे कॉमर्स का हम लोग का है तो वो 10 यूनिट करके अलग से बना हुआ पैटर्न, तो सिलेबस अपने ही सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप डाउनलोड कर सकते हैं यूजीसी के गाइड, यूजीसी के साइट से जा करके। और जनरल पेपर के लिए क्या है, तो उसमें भी 10 यूनिट हैं। उस 10 यूनिट में क्या होता है कि एक यूनिट से 5 क्वेश्चंस पूछता है। टोटल जनरल पेपर से कितने क्वेश्चंस आते हैं वो है 50। 10 यूनिट है, एक यूनिट से 5 क्वेश्चंस। कभी-कभी ऐसे होता है कि किसी यूनिट से 4 क्वेश्चन आ गया, किसी दूसरे यूनिट से 6 क्वेश्चन आ गया, लेकिन लगभग यही रहता है कि एक यूनिट से आपको 5 क्वेश्चन पूछेगा। और जो हम लोग का सब्जेक्ट वाला रहता है 10 यूनिट से 10 क्वेश्चन पूछते हैं, यानी कि एक एक unit per unit 10 question. तो ये कितना हो गया, 100 क्वेश्चन। तो पेपर टोटल कितने क्वेश्चन का होता है, वो 150 क्वेश्चंस का होता है। जनरल पेपर का 50 क्वेश्चन और अपने सब्जेक्ट का 100 क्वेश्चन। टोटल टाइमिंग आपको मिलती है 3 घंटे की, 180 मिनट में। उस 180 मिनट में आपको 150 क्वेश्चंस करने होते हैं और कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, यानी कि अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत भी कर दिया है तो उसके मार्क्स नहीं कटते हैं। इसीलिए पूरी कोशिश करनी चाहिए कि टाइम को इस तरीके से मैनेज करके चलें कि जितने भी क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकते हैं उन सबको अटेम्प्ट कर ले जाएँ। I hope आपको समझ में आ गया हो कि नेट क्या होता है, JRF क्या होता है, उसकी एलिजिबिलिटी, एवरीथिंग। आपके माइंड में जितने भी क्वेश्चंस थे net JRF से रिलेटेड वो सब आपको मिल चुके हों। किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप ज़रूर पूछ लीजिएगा। और जैसे जो जनरल पेपर है वो सबके लिए कॉमन है, तो आप एक बुक आती है के वी एस मादान की, आप इसको प्रेफर कर सकते हैं। अरिहंत की बुक आती है तो पेपर वन के लिए आप प्रेफर कर सकते हैं। और जब भी कोई भी एग्ज़ाम तैयार करने जाते हैं तो पहले कोशिश करनी चाहिए कि जो भी प्रीवियस ईयर पेपर है, अगर मैं इसके लिए सजेस्ट करूं तो आप 2018 के बाद के पेपर्स को देखिएगा। 2018, 2018 के दो पेपर, 2019 के दो पेपर, 2020 में जो पेपर हुआ है, 2021 में जो पेपर हुआ है और 2022 में, यानी कि 5 या 6 पेपर्स हैं, उन सबको पहले पढ़ करके एनालाइज कर लीजिए। उससे ये पता चलता है कि कोई भी क्वेश्चन है, जब आप उसको देखते हैं तो आपको एक चीज़ तो पता चलता है कि हाँ एक क्वेश्चन ऐसा है जिसके बारे में मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं, मतलब मैंने उसको कभी जीवन में देखा ही नहीं है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हमको लगता है कि नहीं ये तो बहुत आसानी से हो जा रहा है मेरे से, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कहता है कि अगर थोड़ा सा मैंने रिवीजन किया होता ना तो ये क्वेश्चन तो मैं पक्का कर गया होता। तो जब प्रीवियस ईयर पेपर को आप अच्छे से एनालाइज कर लेंगे तो आप इन तीन कैटेगरीज को पहचान सकते हैं कि कौन सा ऐसा चीज़ है सिलेबस के अकॉर्डिंग। फिर उसके बाद आप सिलेबस पे जाते हैं, उस सिलेबस में आप क्या करते हैं, इन तीनों के अकॉर्डिंग उसको छांट लेते हैं कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे बहुत अच्छे से आती हैं, इसको बस मैं रिवाइज़ करूँगा तो मेरा हो जाएगा। फिर उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझे एकदम नए सिरे से पढ़ने स्टार्ट करनी है, मुझे उसके नोट्स बनाने हैं, मुझे उसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। क्वेश्चन तो हर एक यूनिट के सॉल्व करने हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका एक एक पॉइंट आपको नोट डाउन करके पहली बार उसको पढ़ना पड़ता है। जैसे अगर एलएलपी है एम कॉम में, तो एम कॉम में चाहे बी कॉम में हम लोगों ने एल एल पी नहीं पढ़ा है, लेकिन सिलेबस में है यू जी सी के, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो वो सब ऐसी चीज़ें हैं जो एकदम स्टार्टिंग से आपको लेकर के पढ़नी है, उसके नोट्स बना करके एक एक पॉइंट उसके पढ़ने हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर को गो थ्रू करिए, एकदम अच्छे से उसको एनालाइज कर लीजिए, अपने आप को जान लीजिए कि आप कितने पानी में हैं, आपको कहाँ से पढ़ना है। और जो पेपर आता है वो बहुत लेंदी आता है, पेपर टफ नहीं होता है, पेपर बस लेंदी होता है, आपको टाइम मैनेज करना है। तो जब हम लोग सिलेबस को पढ़ लेते हैं, आप चाहें तो एक से डेढ़ महीने दो महीने में आप पूरे सिलेबस को पढ़ करके ख़त्म कर सकते हैं। और नोट्स बनाना चाहिए। नोट्स अगर आप बनाते हैं, मैंने अपने टीचर से सीखा है कि जब हम लोग नोट्स बनाते हैं तो उससे क्या होता है कि जैसे मान लीजिए पहली बार आपने किताब पढ़ी तो वो 500 पन्ने की है, आपने नोट्स में उसको कंसाइज कर लिया, उसको छोटे में करके आपने 50 पन्ने में 60 पन्ने में उसको लिख दिया, तो जब रिवीजन करने का टाइम आएगा तो उसको आपको 60 पेज बस पढ़ने होंगे और उस 60 पेज में आपको 60 पेज पूरा समझ में आएगा। 500 पेज वाली किताब में आपको 500 पेज नहीं समझ में आएंगे, लेकिन जो आपने 60 पेज वाले नोट्स बनाए हैं उसमें आपको हर एक पॉइंट समझ में आएगा। क्यों समझ में आएगा? क्योंकि आपने उसको खुद लिखा है, खुद समझ के लिखा है। तो आपको हमेशा नोट्स तैयार करते रहना चाहिए। और ये नहीं है कि आपने पहली बार एग्ज़ाम दिया और आपने बहुत मेहनत से नोट्स तैयार किया। नेट के लिए जब आप नोट्स तैयार करेंगे तो आपको लगेगा कि सब कुछ लिख जाएँ, क्योंकि सिलेबस है बीस यूनिट का, उस बीस यूनिट में कितने सारी चीज़ें, कितने सारी किताबों आपको पढ़नी पड़ेंगी, तो सब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको जो लगे कि ये हमेशा के लिए भूल जाएगा, मतलब अगर इसको ना पढ़ते रहें तो एकदम भूल जाएगा, तो आप उसको लिखते चलें। नोट्स पहली बार आप जब बनाएंगे तो बहुत लेंदी बनेगा, खूब बड़ा सा बनेगा, एकदम मोटी मोटी कॉपियाँ, दो दो तीन तीन कॉपियाँ भर जाएंगी। जब आप वही दूसरी बार बनाने जाएंगे तो वो एक कॉपी में आपका सिमट जाएगा। तो इस तरीके से जब आप उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे तो धीरे धीरे करके आपका माइंड भी उस तरीके से ग्रो कर जाएगा, डेवलप कर जाएगा और फिर आपको आसान हो जाएगा। नेट हो गया चाहे JRF हो गया, और net JRF के लिए अगर आप प्रिपेयर कर लेते हैं तो एकदम गारंटेड है कि आपको बाकी एग्जाम के लिए सिर्फ रिवीजन और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आप अपने सिलेबस को इतनी बार पढ़ चुके होंगे, इससे ज़्यादा किसी चीज़ का सिलेबस है नहीं। पीसीएस की बात नहीं कर रही हूँ, पीसीएस आईएएस का कंपैरिजन मत कर देना, लेकिन यहाँ पे जो सिलेबस दिया हुआ है, अगर कॉमर्स के फील्ड में हम लोग किसी भी पीजीटी का एग्जाम दें, टीजीटी का एग्जाम दें, केवीएस का एग्जाम दें, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एग्जाम दें, किसी और स्टेट के वो असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम को देने जाएं, सारा का सारा सिलेबस यहीं से आपको मिल जाएगा। अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लेते हैं तो जो कॉम्पिटिटिव लेवल के एग्ज़ाम्स होते हैं, अगर आप ये एलिजिबिलिटी पास कर जाते हैं तो वहाँ के लिए आपको बहुत अधिक मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वहाँ पे बस आपको रिवीजन और प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ती है। तो आप मेहनत करके एक बार पढ़ लीजिए, एक बार पढ़ लेंगे तो दूसरी बार में बस रिवीजन करना ही रह जाएगा। I hope आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए हो। किसी क्वेश्चन में डाउट होगा, चाहे आपके मन में अभी भी कोई संशय होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं रिप्लाई कर दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।